नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, मिश्र धातु निगम लिमिटेड जो कि एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है, मिनी रत्ना कैटेगरीज का यहाँ पर पीएसयू है। इसको शॉर्ट में मिधान मिधानी बोलते हैं। इसमें बहुत सारे पोस्ट के लिए यहाँ पर Recruitment निकल चुकी है, जैसे मैनेजमेंट ट्रेनिंग मैनेजर का पोस्ट। तो आपको ध्यान से देखना है, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो देखिए, सबसे पहला मैनेजमेंट ट्रेनिंग की बात करते हैं, जिसमें बाईस बाईस पोस्ट हैं और यहाँ पर आपको मेटलर्जी का ए है। उसके बाद मैनेजमेंट ट्रेनिंग Mechanical का पंद्रह सीटें हैं। मैनेजमेंट ट्रेनिंग Electrical में कुल मिलाकर छः हैं। मैनेजमेंट ट्रेनिंग सेरामिक में एक है, केमिकल में एक है। मैनेजमेंट ट्रेनिंग एडमिनिस्ट्रेशन एचआर में चार सीटें हैं। मैनेजमेंट ट्रेनिंग सिविल में तीन है। मैनेजमेंट ट्रेनिंग सेफ्टी में एक है। उसके बाद असिस्टेंट मैनेजर की कुछ पोस्टें हैं, जिसमें कि मटेरियल मैनेजमेंट में तीन है, कारपोरेट कम्युनिकेशन में एक है, मेडिकल में एक है। उसके बाद असिस्टेंट मैनेजर आईटी में एक है। मैंने उसके बाद मैनेजर दो है, ऑटोमेशन और Mechanical, जिसमें एक एक सीटें हैं। और देखिए, इसका सीटीसी दिया हुआ है कि साढ़े तेरह लाख से चालीस पॉइंट सेवन लाख सीटीसी होगा और पे ग्रेड भी दिया हुआ है। जबकि यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि मैनेजमेंट ट्रेनिंग और जो यहाँ पर आपको असिस्टेंट मैनेजर है उसमें नौ से यहाँ पर इकतीस पॉइंट सिक्स लाख सीटीसी है और पे ग्रेड भी दिया हुआ है। और देखिए, जो एज लिमिट रखी गई है मैनेजमेंट ट्रेनिंग और असिस्टेंट मैनेजर के लिए, वो मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है तीस साल और मैनेजर के लिए रखी गई है चालीस साल। तो इसको आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। और देखिए, सीटीसी यानी कि कॉस्ट टू कंपनी होती है, इंक्लूड इसमें क्या क्या होता है, तो basic pay, DA, HRA, perks और अलाउंसेस। तो इसको आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। और देखिए, मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए क्या चाहिए, तो sixty percent marks, sixty percent mark कम से कम चाहिए इन द रेस्पेक्टिव कैटेगरी। जैसे कि मेटलर्जी के लिए तो मेटलर्जी और मटेरियल साइंस को इन्होंने जो है मान्यता दी है। उसका Mechanical के लिए Mechanical और प्रोडक्शन को यहाँ पर मान्यता दी है। उसका Electrical में क्या है, तो Electrical instrumentation, electrical and electronics, electrical and instrumentation को बीई बीटेक वालों को यहाँ पर एलिजिबल किया है। उसके बाद मैनेजमेंट ट्रेनिंग सेरामिक में, सेरामिक इंजीनियरिंग में बीई बीटेक होना चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ। मैनेजमेंट ट्रेनिंग केमिकल में केमिकल इंजीनियरिंग चाहिए। मैनेजमेंट ट्रेनिंग देखिए एडमिनिस्ट्रेशन और एचआर में क्या है, तो degree preferably in engineering, physical science and two year post graduate degree in MA होना चाहिए या फिर एमबीए एचआर और इक्विवेलेंट। उसी तरह से सिविल में चाहिए। तो जो यहाँ पर आपको मेन क्राइटेरिया है, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आप किस पोस्ट के लिए जो है एलिजिबल्स हैं। उसका देखिए, असिस्टेंट मैनेजर के लिए आपको छः साल का यहाँ पर चाहिए एक्सपीरियंस, असिस्टेंट मैनेजर मेडिकल के लिए दो साल का, तो बाकी सब पोस्ट यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस के आधार पे है। तो देखिए, ओनली इंडियन नेशनल जो है अप्लाई कर सकते हैं और जो भी यहाँ पर एज क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस काउंट की जाएगी एक एक दो हज़ार बाईस तक ही काउंट की जाएगी। और अपर एज लिमिट जो है रिलैक्सेशन मिलेगा आपको एज पर गवर्नमेंट रूल, जैसे कि S C S T O B C के अदर कैंडिडेट को। और देखिए, जो लास्ट डेट आप अप्लाई कर सकते हैं पंद्रह जनवरी तक कर सकते हैं, पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस तक। और कट ऑफ डेट रखी गई है पैरामीटर पंद्रह एक दो हज़ार बाईस तक। तो देखिए, यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा है एक एक दो हज़ार बाईस तक, यहाँ लिखा है पंद्रह एक दो हज़ार बाईस तक। तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर एम्बिगस है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और देखिए इसमें जो भी आपको वेबसाइट्स आपको चाहिए जिस पे अपडेट आएगी वो मिधानी जो है स्लैश इंडिया डॉट इन पे मिलेगी आपको। और देखिए appearance of the shortlisted candidate for the written test interview is provisional and it does not entitle them any claim for the post. तो देखिए ये सब तो बात की चीज़ होती है, आप पहले फॉर्म भरिए जो भी जिनका एक्सपीरियंस है एक्सपीरियंस के आधार पे। और देखिए मीडियम जो टेस्ट होगा वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में होगा, इंग्लिश में होगा। और देखिए इन्होंने एक बात ऐड की है कि जो ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी जो नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट होगा एक पाँच दो हज़ार इक्कीस के बाद का बना होना चाहिए, एक पाँच दो हज़ार इक्कीस के बाद का बना होना चाहिए, इससे पहले का नहीं बना होना चाहिए। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। देखिए दस percent relaxation in respect of the eligible qualification marks should be minimum of forty five percent be given to the S C S T candidate. तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। और बाकी यहाँ देखिए necessary information regarding written test जो भी होगा वो बाद में बता दी जाएगी। तो अप्लाई कैसे करना है, तो देखिए अप्लाई करने के लिए आपको midhani slash India dot in के कैरियर सेक्शन में जाना है, ई रिक्रूटमेंट में, और इसको एडवर्टाइजमेंट को आपको केयरफुली रीड आउट करना है। और एक एक दो हज़ार बाईस से यानी कि एक जनवरी 2022 से आप पंद्रह जनवरी 2022 के पाँच बजे तक फॉर्म भर सकते हैं। एक सौ रुपया जो है रखी गई है, यहाँ पर पेमेंट आपको करना होगा, तो इसको आप लोग को ध्यान रखना है। और S C S T P W D category को कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि सौ रुपया जो है आपको ओ बी सी और जनरल कैटेगरी को आपको यहाँ पर देना होगा। अब देखिए कोई भी यहाँ पर आपको हार्ड कॉपी सेंड नहीं करना है, तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। तो यही सब कुछ बातें थी, तो सब कुछ मैंने बता दिया है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर सकते हैं तो कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सो थैंक यू गाइस, इस वीडियो में इतना ही।